सीरीज़ में ये जो लोटस बर्ड garland वाली मेरी वीडियो है, उसको आप सभी ने बहुत ज़्यादा लाइक किया, पसंद किया, उसके लिए मैं आप सभी का thank you करती हूँ। और उसी सीरीज़ में आप मैं, मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ दूसरा garland का आइडियाज़। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Bzzy Bubbles में आप सभी का स्वागत है। फेस्टिवल DIY सीरीज़ में ये आज का सेवन्थ एपिसोड मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सेवन DIY ऑलरेडी मैंने मेरे चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, तो आप ज़रूर से चेकआउट कीजिए। बहुत ही इफ़ेक्टिव है और बहुत ही कॉस्ट फ्रेंडली है, हम घर के मटेरियल से बना सकते हैं। तो चलिए आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ garland का आइडिया। लास्ट वाला garland का आइडिया भी बहुत इजी था। आज मैं अलग तरीके से आपको ये माला बनाने का सिखा रही हूँ। इसके लिए भी मैंने यही जो नॉन ओवन कैरी बैग्स आते हैं उसका यूज़ किया है। इसकी जगह पे आप प्लास्टिक का कैरी बैग भी यूज़ कर सकते हैं या फिर वाइट कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। आई I mean mean, कपड़े का भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने ये जो Fabric के क्लोथ का जो भी कैरी बैग आता है उसको ओपन कर लिया है। और आज का भी आइडिया जो है वो बहुत ही इजी रहेगा। वीडियो थोड़ा लंबा है क्योंकि दो तीन अलग अलग पार्ट्स आपको बना के फिर ज्वाइन करना है, इसीलिए तो वीडियो को पूरा देखिए, स्किप ना कीजिए। काफ़ी इजी है और हमारे घर में जो अवेलेबल रहता है वही सामान से मैंने इसको बनाया है। तो यहाँ पे देखिए ये जो आपको कार्डबोर्ड का एक सीट दिख रहा है छोटा सा, वो मैंने पेटल के हिसाब से ओवल शेप में आप देखेंगे उसका शेप, उसी शेप में मैंने एक कट कर लिया है। और वही रख के फिर हम ये जो पट्टियाँ कट किया है उसको एक फोल्ड मारेंगे। फोल्ड करने के बाद उसको रख के और हम ड्रॉ कर लेंगे। इससे क्या होगा कि पेटल का शेप आ जाएगा। यहाँ पे देखिए ऐसे रख दिया मैंने और ऊपर से इस तरीके का भी कर सकते। एक आप मेज़रमेंट के लिए मैंने वो कार्डबोर्ड का टुकड़ा लिया है। अगर आप डायरेक्टली भी कर सकते तो भी करें, कोई इशू नहीं है। रिक्वायरमेंट ये है कि आपके ये जो पेटल्स है उसका शेप जो है वो सेम आना चाहिए, उसका और कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस तरीके से ओवल शेप में मैंने ये जो मेरी आ, हमने फोल्ड किया हुआ था उसको मैं कट कर रही हूँ। आप देखिए अच्छे से देखिए, क्योंकि ये ना फोल्ड बहुत बड़े हो जाते हैं तो उसको कट करना हमारे लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है, इसलिए आप इसको ये देखिए कॉर्नर अच्छे से राउंड करके आपको कट करना है। उसके बाद ये जो स्ट्रिप है हमारी, जो हमने पट्टियाँ काटी हैं वो हमारी रेडी हो जाती है नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। ये देखिए इस तरीके से बेसिकली आपको कट कर लेनी है। तो ये जो है सेम मैं रेड Fabric के जो मेरी कैरी बैग है उसके साथ भी करूँगी। यहाँ पे भी मैंने उसको ओपन कर लिया है। और ये जो मेज़रमेंट है आप आपके हिसाब से लीजिए। अगर आपको छोटी छोटी मालाएं बनानी है तो आप छोटा छोटा पीस लेके फिर उसको शेप कट करें, अदरवाइज़ नॉर्मल शेप ये जो है दिख रहा है वो भी आप ले सकते हैं। इसका मेज़रमेंट नहीं है, बस मैंने एक कट किया कि मुझे किस साइज़ में चाहिए और जस्ट मैं वो रख के फिर उसको कट कर रही हूँ। ये ये जो मैं फोल्ड करके कट कर दी हूँ इसका इसके लिए क्योंकि बहुत सारा कट करना है तो हम एक एक स्ट्रिप करेंगे तो उसको टाइम लगता है, इसीलिए मैं फोल्ड करके फिर एक ही टाइम पे हम सारे जो भी स्ट्रिप्स है उसको ये जो प्रोसेस है वो कर सकते हैं। इसीलिए फिर ये देखिए ऐसे अच्छे से फोल्ड कर लेना है आपको, ये जो एक्स्ट्रा है वो निकाल देना है क्योंकि फिर वो आ, उसका साइज़ जो है वो सेम नहीं आता और फिर वो अलग दिखता है। इसीलिए आपको ये सारी चीज़ें कर लेनी है क्योंकि <clears throat> फिनिशिंग जब आती है कोई भी प्रोडक्ट को तो ये बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट देगी। ये देखिए ये ऐसे भी आप कर सकते हैं, वो कार्डबोर्ड की भी आपको ज़रूरत नहीं है। ये दो तीन अलग अलग ट्रिक्स मैंने यहाँ पे दिखाए हैं आपको कि इस तरीके से आप कट कर सकते हैं इजीली और फिर ये आपकी माला बन जाती है। यहाँ पे देखिए थोड़ा मेरा ऊपर नीचे हो गया है तो एक छोटा एक बड़ा पेटल भी बन जाता है, तो उसे इतना कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। ये देखिए यहाँ पे मैंने लीफ पान के पत्ते जैसा एक शेप बना लिया है। हमें ऐसे आ, कितनी माला बनानी है उसके हिसाब से ये हमें ड्रॉ कर लेना है। यहाँ पे मैं पांच मालाओं का सेट बना रही हूँ तो मैंने दस ऐसे कार्डबोर्ड जो है वो कट किए हुए हैं। एंड फिर ये देखो ये शेप को मैंने अच्छे से कट कर लिया। अभी इसके ऊपर मेरे पास ये कुछ ये बांधनी के पेपर्स थे, ये ऑनलाइन भी मिल जाते हैं या फिर शॉप में भी मिल जाते हैं। तो और कुछ पॉम पॉम लगेंगे, कुछ गोल्डन बीड्स लगेंगे जो कि बेसिक रिक्वायरमेंट है, और एक उलन का धागा जो हमें ये सारी चीज़ों को एक साथ ही करना। यहाँ पे अलग अलग शेप्स बने हुए, स्वस्तिक है, देन कलर्स है, तो मैंने उसी हिसाब से इनको कट करके फिर यहाँ पे चिपकाया है। देखो एक इसके दो दो कलर, अभी मेरे पास तीन ही कलर है, तो पिंक है, ब्लू है और एक ग्रीन है। तो मैंने दो पिंक के किए, दो ब्लू के किए और एक ग्रीन का किया है। इस तरीके से मैंने मेरा सेट कंप्लीट किया। ये देखो ये जो पेपर है उसको मैंने इस पे चिपका दिया है और अच्छे से चिपकाने के बाद उसको हम फिनिशिंग देंगे और दोनों पीस हमको ये रेडी कर लेने हैं। इसको थोड़ा टाइम लगता है, अगर आपके पास बच्चे हैं तो वो बहुत अच्छे से हेल्प करते हैं, तो आप उनको भी काम पे लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से इसके कॉर्नर्स हम काटेंगे तो ये काफ़ी अच्छे से हमारा जो फिनिशिंग है वो हो जाता है। यहाँ पे देखिए ऐसे साइड साइड से हमें एक्स्ट्रा सब निकाल के फिर उसको कट करके और फिर उसे हमें चिपकाना है। ये एक कॉर्नर, इसको थोड़ा टाइम सीरियसली लगता है। यहाँ पे आप फेविकॉल का यूज़ आराम से कर सकते हैं क्योंकि कार्डबोर्ड है और पेपर का यूज़ हम कर सकते हैं, तो कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखियो ये Fabric, सॉरी ये जो पेपर है उसको मैंने अच्छे से चिपका दिया है। चिपकाने के बाद हमारे पास दो अलग-अलग पोर्शंस रेडी हो जाते हैं। ये देखिए ऐसे उसको थोड़ा सूखने देना है हमें और फिर जो एक्स्ट्रा का पेपर है उसको कट कर लेना है। ये जो ऊपर का पोर्शन है लीफ का, वो थोड़ा उसका फिनिशिंग आपको अच्छी करनी है तो आपका जो ऊपर का शेप है वो बहुत ही सुंदर दिखता है। यहाँ पे देखो ये ऐसे एक्स्ट्रा का पेपर मैंने कट कर लिया है और ये हमारे दो पीसेस रेडी हो गए। ऐसे मैंने रिमेनिंग जो पीसेस है वो भी कर लिए हैं। अभी ये देखो ये पॉम पॉम लेके हम यहाँ पे लटकन बनाएंगे। लटकन के लिए आप पॉम पॉम घर पे भी बना सकते हैं या फिर ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑनलाइन परचेस किया हुआ है। तो पिंक के हिसाब से मैंने एक डार्क एक लाइट पिंक का कॉम्बिनेशन कराते हुए ये पॉम पॉम की दो लड़ियाँ बना ली है और फिर अलग अलग बनाने के बाद हम इसको चिपकाएंगे। ऐसे दो इसके सारे मैंने बना लिए हैं लटकन। और अभी हम ये दो दो जो पोर्शन से हम इनको एक दूसरे के ऊपर लटकन बीच में लगाते हुए चिपकाएंगे। इसको थोड़ा टाइम लगता है, बट जब आपके लटकन बनेंगे तो वो बहुत ज़्यादा सुंदर दिखते हैं। और मैंने पहले भी बोला है कि ये DIY only DIY नहीं होता है, वो हमारी एक क्रिएटिविटी होती है, साथ ही साथ ये हमारी थेरेपी भी है। तो आप आपके DIY किस तरीके से बनाते हैं और किस माइंड ऑफ स्टेट से बनाते हैं तो वो हमारे लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हमारा माइंड भी फ्रेश हो जाता है, हमारा ब्रेन चलने लगता है और बहुत ही सुंदर सी एक ये DIY बन जाते हैं घर पे ही। ये देखो इस तरीके से मैंने ये नीचे का पोर्शन जो है उनको बना लिया है। ये जो पान का शेप है या फिर लीप का शेप है, ज़रूरी नहीं कि आप वही ले, आप स्क्वायर भी ले सकते हैं, आप ट्रायंगल ले सकते हैं, या फिर आप ये पान के पत्ते की जगह दूसरा कोई शेप लेके उससे भी ये लटकन जो है वो बना सकते हैं। बट ये सबसे इजी शेप मुझे लगा जिसका फिनिशिंग मैं काफ़ी आराम से कर सकती हूँ, तो इसलिए मैंने ये चूज़ किया। अभी हमने सारे जो नीचे के लगाने वाले हमारे लटकन हैं वो लगा, रेडी हो गए हैं और अभी इसके बाद हम इसको सिलाई करेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने उलन का धागा ही लिया है क्योंकि वो थोड़ा स्ट्रांग रहता है और कलरफुल भी आते हैं, तो हम वैसे यूज़ कर सकते हैं। और इसको सिक्योर करते हुए फिर अभी हम garland जो है वो स्टार्ट करेंगे। इसको अच्छे से सिक्योर कर लेना है। साथ ही साथ इसमें एक गोल्डन बीड भी मैंने डाला है, जिससे जो हम ये सिक्योर कर रहे हैं ये जो कलर दिखेगा वो नहीं दिखता और एक फिनिश्ड लुक आता है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये गोल्डन बीड डाल दिया। अभी हम garland बनाना स्टार्ट करेंगे। तो सेम लास्ट टाइम जैसे मैंने दिखाया था, सेम एक कॉर्नर्स में हम कॉर्नर से हम स्टार्ट करेंगे। सुई को जैसे हम सीलते हैं धागा उसी तरीके से करना है और ऐसे करते करते फिर हमारी garland जो है वो बन जाती है। बहुत इजीली बनती है और फिनिशिंग भी बहुत सुंदर आती है। साथ ही साथ ये garland बहुत महंगे आते हैं, तो उससे अच्छा आप घर पे बनाए ऐसे कैरी बैग जो होते हैं वो हमारे घर में आते ही रहते तो आप सीरियसली ये ट्राई कीजिए, बहुत सुंदर लुक देता है। और ये garland जो है वो नॉन ओवन Fabric से बनता है तो अगर हम इसको धोते हैं या फिर हम इसको पोंछते हैं तो ख़राब नहीं होते। हम इसको, मैंने ये जो सारे कैरी बैग है उसको पहले क्लीन किया हुआ है, धोया है और उसके बाद इसको यूज़ किया हुआ है, तो इसलिए मैं बोल रही हूँ। यहाँ पे ये देखिए मेरा ये वाइट वाला garland बन गया। फिर उसको हम थोड़ा ये क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज दाएं बाएं थोड़ा मोड़ेंगे तो ये फ्लावर जैसा ही इफेक्ट देता है। यहाँ पे देखो वो जो राउंड हमने कट किया वो तो वो पेटल जैसा शेप दिखता है। फिर रेड का मैंने रेड और वाइट का कॉम्बिनेशन यहाँ पे मैं ट्राई कर रही हूँ, तो मैंने रेड और वाइट जो है वो उसी तरीके से फिर वाइट हो गया, फिर रेड का, और अभी फिर से मैं वाइट का जो है यूज़ करूँगी। तो मेरे ये दो कलर में garland बन जाते हैं, बहुत ही सुंदर दिखते हैं और बहुत ही प्यारा इफेक्ट और बहुत ही प्यारा DIY बन जाता है। आप एक मार्केट प्राइस से बहुत कम प्राइस में आपके ये DIY बन जाता है, साथ ही साथ लुक भी बहुत प्यारा आता है। आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है। आप जो पेपर है उसकी जगह आप कपड़े का भी यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि मैंने बांधने के पेपर यूज़ किए हैं वो नीचे के लिए तो आप भी यूज़ करें। आप आपके पास जो सामान है प्लेन पेपर भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मेरे garland जो है वो बन के रेडी हो गए हैं, बहुत सुंदर garland बने हैं। ऐसे मैंने पांच बनाए हैं, देखिए बहुत सुंदर से बनते हैं, लुक भी बहुत सुंदर आता है। मैंने गणेश डेकोरेशन के जो भी वीडियोज़ है वहाँ पे ये यूज़ किया हुआ है। अगर आपको ये वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए। साथ ही साथ मेरे चैनल पे जो दूसरे DIY है वो भी आप ज़रूर से देखिए। अभी Diwali आने वाली है तो सबको इसकी ज़रूरत है। आपके घर वालों के साथ, आपके फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। हर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नए DIY के साथ। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you.